तो चलिए ये मज़ेदार सी टमाटर की वाइरल चटने जो यूट्यूब पे बड़ी वाइरल है बना लेते हैं जिसके लिए मैंने लिए हैं पांच बड़े टमाटर जो की बिल्कुल लाल-लाल कलर की हैं इन्हें मैं कर रही हूँ वॉश तो कुछ नहीं करना है मज़ेदार स जब हमने ये हैक ट्राए करा तो बस करना क्या है इसको दो पीस में काट लीजिए तो उदर ना मैंने पैन यानि कडाई या पैन कुछ भी गरम होना रख दिया है तो टमाटर को सजाएंगे तो ये बिल्कुल वैसे ही किया है मैंने बट यकीन मानिए बड़ी यम्मी चटनी बनी थी जरूर ट्राए करिएगा ये वहला है तो बस ये डाल देंगे ये देखे गैस है ओन मेरी तो इसके बाद इसके उपर मैं ओयल डालूंगी थोड़ा सा आप बटर भी डाल सकते हैं बटर से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है मेल्ट करके या देसी गी भी डाल सकत हैं अब इसके ऊपर थोड़ा सन्नमक डाल देंगे और अब हम इसको से माच पर 15 मिनट के लिए लगभग पकने देंगे धक कर ये पका लिए ये देखे इसका चिलका उतरने लग गया है बहुत गरम है तो उसी फ्राइं पैन में मैंने क्या किया है थोड़ा सा ओयल और लिय है उसमें मैंने डाले है थोड़े से लसुन की कलियां इनको भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे तो अब असेंबलिंग का टाइम है अब इसका सारा चिलका ये दिखे ऐसी उतर जाएगा थोड़ा हंडा होने दीजिए तो बस चिलका मैंने उतार लिया सारी का और अब अस शर से मैश कर लिया आप हाथ भी यूजर सकते हो इसमें तो इस ओल अप तु यू हाथ से भी क्रेश कर सकते हो तो जैसे भरता टाइप ओता ना टमाटर का वैसे है ये जैसे बैंगन का हम भरता बनाते हैं उसी तरह ऐसे है बहुत यमी बनता है हर चीज का स्वाध बढ़ा तो अब बस इसमें एक ट्वेस्ट और रह गया है इसमें हम एड़ करेंगे हमने कुछ प्याज और हरीमिर्च काटकर रखी हुई हैं वह एड़ करेंगे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरीमिर्च डाल सकते हैं अबॉइड करना चाहें अबॉइड भी कर सकते हैं बस अब इसमें टाइम है थोड़ा सा नमक क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था तो देखके डालेंगे अब इसको किया मिक्स अच्छे से देखे कोई टमाटर रह ना जाए अगर रह गया है तो हाथ से उसको बिल्कुल उसका खचूंबर बना देंगे नमक डाला थोड़ा सा थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे यानि लगभग 1 फूर्ट टी स्पून डाला है अच्छे से करेंगे मिक्स किसी भी चीज के साथ करिए सर्व तो ये हमारा हैक रहा वाइरल हैक रहा बहुत ही सक्सेस्टूल अगर आपको मेरी ये वीडि है अच्छी तो प्लीज प्लीज लाइक शेर कॉमेंट और सब्सक्राइब थैंक यू